गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज फोर्थ दिसंबर 2021 है। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे। अब देखो फोर्थ दिसंबर को क्या फेमस है, तो आज का दिन जो है इंडियन नेवी डे मनाया जाता है। भारतीय नौसेना दिवस आज मनाया जाता है फोर्थ दिसंबर को ही। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो Subscribe कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ इसे शेयर कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही साथ जिन लोगों ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अदरवाइज टेलीग्राम चैनल पे जाओगे, Wisdom Education सर्च करोगे, हमारा चैनल आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पे डेली मैं आपके लिए पीडीएफ प्रोवाइड करता हूँ। अब देखो फर्स्ट पेज पे ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। इस न्यूज़ के रिगार्डिंग हमने पहले भी डिस्कस किया था, जब सरकार ने ये सोचा कि अब जो है ईडी को और सीबीआई के कार्यकाल को पाँच वर्ष किया जाए, तो कुछ दिन पहले चर्चा हुई थी, फिर हमने डिस्कस किया था। अब इसको लेकर के सरकार विधेयक ला चुकी है। अब देखो ये दोनों ही संस्था काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी चर्चा बढ़ा रहा है, पिछले एक डेढ़ वर्ष से लगातार चर्चा में है और मैंने देखा है कि क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। ईडी के बारे में भी आपको डिटेल से पता होना चाहिए। ईडी एक सांविधिक निकाय है, वैधानिक निकाय है, क्योंकि इसकी स्थापना संसद के एक एक्ट के माध्यम से किया गया। ईडी की स्थापना 1956 में किया गया था और एक्ट था हमारा FERA act, foreign exchange regulation act था। फेरा एक्ट 1947 आया था उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो फेरा एक्ट के द्वारा ही ईडी की स्थापना किया गया था 1956 में। ईडी को बेसिकली दो एक्ट है जिसके उल्लंघन पे ईडी एक्शन लेता है। देखो ये सब बेसिक डिस्कशन है जो कई बार हमने डिस्कस किया। दो एक्ट है जिसके उल्लंघन पे ईडी एक्शन लेता है, अदरवाइज ईडी एक्शन नहीं लेगा। एक तो फेरा एक्ट है, F E R A, FERA की जगह अब फेमा आ गया। पहले फेरा था फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट था, अब फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट आ गया है, आर की जगह एम आ गया, बाकी सब कुछ वही है। तो फेमा एक्ट का अगर उल्लंघन होता है तभी जाकर के ईडी एक्शन लेगा। दूसरा होता है prevention of money laundering act, P M L A, prevention of money laundering act. ये दो एक्ट का उल्लंघन होगा तभी जाकर के ईडी एक्शन लेगा। ईडी एक सांविधिक निकाय है, वैधानिक निकाय है, लीगल बॉडी है, वैसी बॉडी जिसका निर्माण संसद के किसी एक्ट के माध्यम से किया गया है उसे सांविधिक निकाय, वैधानिक निकाय या लीगल बॉडी कहते हैं। अब देखो यहाँ पे सीबीआई क्या है, सीबीआई ना तो संवैधानिक संस्था है ना ही संवैधानिक संस्था। सीबीआई ना तो संवैधानिक संस्था यानी संविधान में इसका कहीं जिक्र नहीं है, और ना ही सांविधिक संस्था। सांविधिक देखो ये सांविधिक ऐसे होता, सांविधिक इसे ही लीगल बॉडी भी कहा जाता है। तो सीबीआई सांविधिक संस्था भी नहीं है, ईडी सांविधिक संस्था है, लेकिन सीबीआई सांविधिक संस्था भी नहीं है, क्योंकि संसद के किसी एक्ट के माध्यम से इसका निर्माण नहीं किया गया। सीबीआई के केस अगर देखोगे तो सीबीआई में जो है शक्ति किसी अदर एक्ट से इसको मिलता है। सीबीआई के निदेशक की नियुक्ति किसी अदर एक्ट के द्वारा किया गया है। सीबीआई के निदेशक का जो चुनाव होता है उसके लिए अलग एक्ट है। तो काफ़ी सीबीआई में कॉम्प्लेक्स कंडीशन है भारत के सीबीआई में। इसलिए सीबीआई के जब इंप्रूवमेंट की बात किया जाता है तो कहा जाता है कि सीबीआई के लिए एक स्पेशल एक्ट लाइए, सरकार से रिक्वेस्ट किया जाता है कि आप सीबीआई के लिए एक स्पेशल एक्ट लाइए। अब देखो सीबीआई का कार्यकाल नॉर्मली तीन साल का होता है, तो दोनों का कार्यकाल, ईडी के कार्यकाल और सीबीआई के कार्यकाल, दोनों का कार्यकाल फिक्स करके पाँच वर्ष कर दिया जाए, इसके लिए विधेयक वर्तमान में लाया गया है लोकसभा में। अब आपको ईडी और सीबीआई के बारे में डिटेल से पता होना चाहिए, बेसिक चर्चा मैंने आपके साथ कर दिया। देखो ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। पहला स्वदेशी सर्वर रुद्र सहयोग, जो आप डाटा यूज करते हैं, मान लो मैं वीडियो बनाऊंगा, ये जो वीडियो मैं बनाऊंगा यूट्यूब चैनल पे मैं अपलोड कर दूंगा, तो वो कहीं ना कहीं किसी सर्वर में जाकर के स्टोर होगा। तो भारत का अपना पहला स्वदेशी सर्वर जो है लॉन्च किया गया, इसका नाम है रुद्र। वन डे एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है भारत का पहला स्वदेशी सर्वर का नाम क्या है, तो रुद्र है। संविधान की प्रस्तावना में संशोधन का निजी विधेयक रिजर्व। देखो ये सबसे पहले तो निजी विधेयक के बारे में आप जानो कि निजी विधेयक क्या होता है। ये डायरेक्टली यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था निजी विधेयक को लेकर के। STATE PCS में भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया कि आखिर निजी विधेयक क्या होता है। दो विधेयक होता है, एक तो सरकारी विधेयक होता है, एक निजी विधेयक होता है। सरकारी विधेयक वैसा विधेयक होता है जो किसी मंत्री के द्वारा प्रस्तुत किया गया, किसी भी मंत्री के द्वारा जो विधेयक प्रस्तुत किया गया उसे सरकारी विधेयक कहते हैं। निजी विधेयक जो मंत्री के द्वारा प्रस्तुत नहीं किया गया। अब सवाल उत्पन्न ये होता है कि क्या मान लेते हैं बीजेपी अभी सत्ता में है केंद्र में, तो क्या बीजेपी के किसी सदस्य के द्वारा प्रस्तुत विधेयक को निजी विधेयक कहेंगे? बिल्कुल कहेंगे। सरकार में जो मंत्री है, मंत्री छोड़ के कोई भी सदस्य, चाहे वो सत्ता पक्ष का हो, चाहे विपक्ष का हो, चाहे कोई भी सदस्य, कोई भी विधेयक प्रस्तुत करे उसे निजी विधेयक कहेंगे। बस मंत्री के द्वारा विधेयक प्रस्तुत नहीं होना चाहिए। मंत्री जी के अलावा कोई भी विधेयक प्रस्तुत करेगा उसे निजी विधेयक कहेंगे। ये पॉइंट पे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है। तो संविधान संशोधन का एक निजी विधेयक आया जिसको लेकर के काफ़ी बवाल हुआ, काफ़ी कड़ा विरोध हुआ, राइट। और वो विधेयक था कि संविधान में जो सोशलिस्ट शब्द जोड़ा गया, समाजवादी शब्द जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में, उस समाजवादी शब्द को हटा करके, संविधान के प्रस्तावना में समाजवादी है शब्द है, उस समाजवादी को हटा करके समतामूलक किया जाए, इसके लिए एक निजी विधेयक आया था जिसको काफ़ी, जिस पे काफ़ी डिस्प्यूट चल रहा, काफ़ी विवाद चल रहा।
ड्रोन मार गिराने वाला स्वदेशी सिस्टम तैयार किया। तो ड्रोन को मारने के, ड्रोन देखो चर्चा में था काफ़ी, हमारे देश में काफ़ी चर्चा में था, खास करके जब जम्मू कश्मीर एरिया में ड्रोन से हमला किया गया था कुछ दिन पहले, तो उसके बाद सरकार ड्रोन को रेगुलेट करने के लिए, ड्रोन को मार गिराने के लिए स्वदेशी सिस्टम विकसित करने के लिए सरकार लगातार काम कर रही थी। और इसी को लेकर के हमारे देश के किरण रिजिजू का स्टेटमेंट है कि इस तरह का काम किया जा रहा है कि ड्रोन को मार गिराने वाला सिस्टम देश में तैयार किया जा रहा है। बाकी इसको एक बार आप लोग पढ़ लेना, इसको भी एक बार देख लेना। पानी और सीवर के ढाई ढाई करोड़ रुपए करोड़ कनेक्शन देने का लक्ष्य। देखो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जो बेसिक जानकारी मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। अमृत योजना सरकार लेकर आई थी, ठीक है। अमृत योजना का मतलब था कि शहर का एक तरह से कायाकल्प करना, शहर का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज करना। अच्छा, जो शहर अमृत योजना में था वो जो स्मार्ट सिटी में नहीं था। स्मार्ट सिटी का प्लान अलग है, स्मार्ट सिटी में सौ शहर को चूज किया गया था और अमृत शहर में पाँच सौ सिटी को चूज किया गया था, राइट। यानी जो शहर स्मार्ट सिटी में चूज किया गया उसे अमृत में चूज नहीं किया जाएगा। अब अमृत 2.0 आ गया, इधर सरकार अमृत 2.0 लाया और अमृत 2.0 में जहां 500 शहर को अमृत में टारगेट किया गया था वन में, वहीं 4800 शहर को टारगेट किया गया अमृत 2.0 में, यानी 4800 शहर का कायाकल्प किया जाएगा अमृत 2.0 के द्वारा। बाकी इसको पढ़ लेना आप लोग। नौसेना दिवस की पूर्व संध्या को लेकर के हमारे देश के जो नौसेना प्रमुख हैं एडमिरल आर हरि कुमार, इनका स्टेटमेंट है, इसको एक बार आप लोग देख सकते हैं। बाकी इंपॉर्टेंट यही है कि आज जो है नौसेना दिवस है, इसके बारे में आपको ज्ञात होना चाहिए। अच्छा, वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? वायुसेना दिवस मनाया जाता है आठ अक्टूबर को। आठ अक्टूबर को वायुसेना दिवस मनाया जाता है। और जो हमारा इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है वो पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। तीनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। पंद्रह जनवरी इंडियन आर्मी डे, आठ अक्टूबर वायुसेना दिवस एयरफोर्स डे और नेवी डे चार दिसंबर को। देखो जवाद को लेकर के लगातार हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। सऊदी अरब का दिया हुआ नाम है जवाद तूफान, जो बंगाल की खाड़ी में क्रिएट हो रहा है, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तट से टकरा रहा है और तबाही मचा रहा है। तो इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए, डेली पेपर में दे रहा है। कल भी प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इसको लेकर के मीटिंग किया था, हमने डिस्कस किया था कल भी। तो ऐसे न्यूज़ को डेली पढ़ने की आवश्यकता नहीं, बेसिक आपको आइडिया होना चाहिए बस।
नागरिकों को सशक्त बनाएगी फिनटेक क्रांति। फिनटेक क्या होता है? देखो फिनटेक का एक फोरम का, अ, मीटिंग चल रहा है दिल्ली में। सबसे पहले तो ये समझिए कि फिनटेक क्या होता है। फिनटेक दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, एक तो फिन है, दूसरा है टेक। फिन मतलब होता है फिनांस, टेक मतलब होता है टेक्नोलॉजी। वैसा टेक्नोलॉजी या वैसा फिनांस जो टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ उसे फिनटेक कहेंगे। मसलन पेटीएम, पेटीएम क्या है? फिनटेक कंपनी है। गूगल पे फिनटेक कंपनी है। फ़ोन पे फिनटेक कंपनी है, क्योंकि ये फिनांस से जुड़ा हुआ और साथ ही साथ टेक्नोलॉजी से भी जुड़ा हुआ। भीम यूपीआई फिनटेक है, राइट। तो नागरिकों को सशक्त बना रही फिनटेक। देख रहे हैं हम लोग किस तरह से नागरिकों को सशक्त बना रही है। आपको सारा का सारा काम जो है अब आपको फिनटेक कंपनी के माध्यम से ही हो रहा है। जो बिल भरना है, जो पेमेंट करना है, सब का सब अब आपको फिनटेक के द्वारा हो रहा है। सरकार ने पेश किया 3.72 लाख करोड़ रुपए का अनुपूरक मांग। देखो अनुपूरक मांग क्या होता है, जब सरकार जो है, जो सरकार ने बजट पेश किया था, फरवरी में सरकार बजट पेश करती है, उस बजट के अकॉर्डिंग जो सरकार का खर्चा है अगर एक्सटेंड करता है काफ़ी ज़्यादा, तो ऐसे कंडीशन में सरकार अनुपूरक मांग करती है। तो 3.72 लाख करोड़ रुपए का अनुपूरक मांग किया, यानी ये बजट के अलावा खर्चा सरकार कर रही है, राइट। चीन नहीं अब हमारा अहम कारोबारी ऑस्ट्रेलिया। निश्चित तौर पे एक अच्छा कदम ऑस्ट्रेलिया के लिए भी है और एक अच्छा कदम भारत के लिए भी है। क्वाड देश को जब आप देखोगे तो क्वाड के जो चारों देश है, उस चारों देश में सबसे वीक आपको ऑस्ट्रेलिया ही था, और ऑस्ट्रेलिया की डिपेंडेंसी कहीं हद तक चीन पे बना हुआ था। क्वाड को एक सेपरेट वीडियो क्वाड पे मैंने डिस्कस किया था, आप लोग जाकर के देख लेना। वहाँ इस पॉइंट को मैंने डिटेल से डिस्कस किया था कि किस तरह से चीन की डिपेंडेंसी क्वाड पे काफ़ी, सॉरी ऑस्ट्रेलिया की डिपेंडेंसी चीन पे काफ़ी बनी हुई थी, जिसके कारण क्वाड में इनिशियली ऑस्ट्रेलिया पीछे हट रहा था, राइट। लेकिन फिर 2017 के बाद फिर ऑस्ट्रेलिया सामने आया, लेकिन 17 से पहले ऑस्ट्रेलिया काफ़ी पीछे हट रहा था क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की डिपेंडेंसी चीन पे अधिक थी। इसको वन टाइम आप लोग पढ़ सकते हैं। देखो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल मैंने टिक कर दिया, मुझे समय नहीं मिल रहा है डिटेल से पढ़ने का, इसलिए मैं डिटेल से एनालिसिस इसको नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग इसको पढ़ लेना। अब देखो ये एडिटोरियल को भी आप लोग पढ़ना। ये एडिटोरियल इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि हमारे देश में रूस के राष्ट्रपति आ रहे हैं व्लादिमीर पुतिन, 6 तारीख को आएंगे, यानी परसों आ जाएंगे। तो ऐसी कंडीशन में एक बार फिर से चर्चा हो रही है कि रूस और अमेरिका दोनों में कंपेरिजन हो रहा है, राइट। इस एडिटोरियल में वही कंपेरिजन किया गया। अब कंपैरिजन अगर देखोगे तो कहीं कंपैरिजन बैठता नहीं है, क्योंकि कुछ जगह हम अमेरिका से बहुत ज़्यादा हमारी जो ट्रेड है अमेरिका के साथ काफ़ी होती है। मसलन लगभग I think 85 billion dollar का हम अमेरिका के साथ ट्रेड करते हैं और रसिया के साथ अगर देखोगे तो 10 से 15 बिलियन डॉलर ही है। तो अमेरिका के साथ काफ़ी ज़्यादा ट्रेड करते हैं, लेकिन रूस के साथ 10 से 15 बिलियन डॉलर का रूस के साथ करते हैं और अमेरिका के साथ 85 बिलियन डॉलर का करते हैं। तो अमेरिका के साथ हमारा व्यापार काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। साथ ही साथ अमेरिका के साथ जो हम व्यापार करते हैं वो हम ट्रेड सरप्लस की स्थिति में रहते हैं, यानी हमको फ़ायदा होता है। रूस के साथ जो हम व्यापार करते हैं हमको नुकसान की कंडीशन होती है। अब लिखो पॉजिटिव में भी देखो, अमेरिका के साथ जो विश्व में सबसे अधिक भारत वर्तमान में हथियार खरीदता है तो वो रशिया से खरीदता है। भारत अपनी ज़रूरत का 60% हथियार रूस से परचेज करता है। इस वनस्पत अमेरिका से काफ़ी कम परचेज करता है। तो कुछ जगह हमारे लिए रूस काफ़ी महत्वपूर्ण है, कुछ जगह अमेरिका महत्वपूर्ण है। हम दोनों को बैलेंस करके चलते हैं, ये भारत की खूबी है। बाकी इसको आप लोग पढ़ लेना। देखो, इंदौर के कचरा घर को बनाया गया ऊर्जा भंड ऊर्जा भंडार बनेगी सीएनजी। जब आपको कचरा प्रबंधन भी लिखना हो, चाहे वो ऐसे लिखना हो, चाहे मेंस में लिखना हो, कहीं भी लिखना हो, तो दो मॉडल का जरूर डिस्कस कर सकते हैं। एक तो यही इंदौर का मॉडल का डिस्कस कर सकते हैं कि कचरा घर को किस तरह से ऊर्जा भंडार बनाया जा रहा है, और दूसरा अंबिकापुर मॉडल डिस्कस कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ का अंबिकापुर मॉडल है, उसको डिस्कस जरूर आप लोग कर सकते हैं कि किस तरह से वहाँ पे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को किस तरह से आ, उसके लिए एक आदर्श मॉडल बनाया गया। तो दो मॉडल है आपके पास, अंबिकापुर मॉडल है और दूसरा है आपको इंदौर मॉडल। दोनों का डिस्कस कर सकते हैं जब भी आपको सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में लिखना हो या कचरा घर को ऊर्जा प्रबंधन के रूप में लिखना हो कि कचरा घर को किस तरह से ऊर्जा प्रबंधन बनाया गया है या कचरा को किस तरह से ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट किया जा सकता है, ये दोनों ही काम किया है अंबिकापुर मॉडल और इंदौर मॉडल। भारतीय निवेश को प्राथमिकता देगा श्रीलंका, यहाँ इसको जरूर आप लोग पढ़ लेना। श्रीलंका में क्राइसिस की कंडीशन है और क्राइसिस की कंडीशन में भारत काफ़ी सहयोग कर रहा है। यहाँ पे मैंने हाईलाइट कर दिया है, आप लोग इसको देख सकते हैं। आईएमएफ की दूसरी शीर्ष अधिकारी होगी गीता गोपीनाथ। गीता गोपीनाथ जो है आईएमएफ की जो सबसे शीर्ष अधिकारी होती है, उसके बाद सेकंड नंबर पे ये आ गई है या आ जाएगी कुछ दिन में, राइट। देखो ये समिट भी आपकी नज़र में होना चाहिए, ये समिट इंपॉर्टेंट होने वाला है चूँकि एक लोकतंत्र शिखर सम्मेलन का आयोजन कर रहा है अमेरिका, और निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं लोकतंत्र शिखर सम्मेलन है, चीन में लोकतंत्र नहीं है तो चीन को इन्वाइट नहीं किया गया, तो सीधे सीधे एक चीन को चुनौती है, राइट। तो उसी के रूप में ये एडिटोरियल भी दिया हुआ, ये न्यूज़ भी दिया हुआ, इसको आप लोग जरूर पढ़ लेना।
चलिए आज हमारे पास इतना ही न्यूज़ था, इसको बस एक बार देख लो। सती प्रथा आज ही के दिन राजा राम मोहन राय के प्रयास से आज ही के दिन उन अठारह सौ उनतीस में आज ही के दिन सती प्रथा पर रोक लगाया गया था, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा रोक लगाया गया था। आज ही के दिन डॉक्टर, सॉरी, राजा राम मोहन राय के प्रयास से लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा आज ही के दिन यानी 4 दिसंबर अठारह सौ उनतीस को जो है सती प्रथा पर रोक लगाया गया था। चलिए वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.